Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, NEET 24 का Exam भी हो चुका है, आपने आंसर की भी मैच कर लिया है, अपना स्कोर भी चेक कर लिया है और मैंने कट ऑफ भी प्रेडिक्ट कर दी है। अब इस वीडियो में मैं आपको कितने Marks पर कितनी Rank आएगी ये बताऊंगा। ये एक्सपेक्टेड है, ये मैं आपको पहले बता देता हूं कि ये सही भी नहीं जा सकता है, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है, पिछला एक्सपीरियंस रहा है, उसके अकॉर्डिंग ये सही जाने की पॉसिबिलिटी है। जो 2024 का Rank आएगा स्टूडेंट्स का, नीट का, वो अनएक्सपेक्टेड होगा, यानी कि वो बहुत ही ज्यादा होगा। किस Marks पर कितनी Rank आएगी ये मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा डाटा के साथ में। ये किसके बेस पर मैं आपको बताऊंगा, एक तो लेवल ऑफ क्वेश्चन पेपर जो 2023 जैसा ही क्वेश्चन पेपर था, 2023 से क्वेश्चन पेपर इजी ही था, हार्ड नहीं था। काफी सारे स्टूडेंट्स, काफी सारे न्यूज चैनल्स, काफी सारे यूट्यूब चैनल्स ये बता रहे हैं कि ये पेपर हार्ड था, ऐसा कुछ भी नहीं था। ये 2023 से इजी पेपर था, क्योंकि मैंने बहुत सारे स्टूडेंट्स के जो Marks कैलकुलेशन किए हैं उसके अकॉर्डिंग जो उनका एवरेज निकल के आ रहा है वो यही आ रहा है कि जो 2024 का पेपर था 2023 की बजाय इजी था। फिजिक्स हार्ड लग रही है स्टूडेंट को, लेकिन हार्ड नहीं, वो लेंदी थी। जिन कैंडिडेट्स ने बायोलॉजी और केमिस्ट्री सही समय पर करके फिजिक्स को टाइम दिया है उनके फिजिक्स में अच्छे Marks आए हैं, हार्ड नहीं, वो लेंदी थी। लेकिन जिन्होंने अगर सही समय पर कर लिया मैनेजमेंट जिनका क्वेश्चन पेपर करने का सही था, उनके लिए फिजिक्स बहुत ही इजी थी। दूसरी बात, जो डिलीटेड पोर्शन था उसमें स्टूडेंट को काफी फायदा मिला है। कुछ पोर्शन ऐसे थे जिनमें क्वेश्चन एक आता था और उनको पढ़ना बहुत ज्यादा पड़ता था, उसमें काफी टाइम कंज्यूमिंग होता था स्टूडेंट का। वो हटने से इस बार Marks काफी ज्यादा आ रहे हैं स्टूडेंट के। ऑनलाइन स्टूडेंट काफी इंक्रीज हुए हैं इस बार, ऑनलाइन स्टडी काफी की है लोगों ने। वो तो अभी गुमनाम हैं ही, उनका जो कोचिंग में स्टूडेंट है उनका तो स्कोर देखा जा रहा है, लेकिन जो ऑनलाइन है वो तो हमारे पास उनके कमेंट्स आते हैं, वो हमारे से टचिंग में हैं। तो ऑनलाइन स्टूडेंट्स इस बार काफी ज्यादा हैं इस साल, और नंबर ऑफ स्टूडेंट जो अपीयर हुए हैं वो 24 लाख से ज्यादा हैं, इस बात का आपको पता है। तो आइए अब मैं आपको कितने Marks पर कितनी Rank आ सकती है ये बता देता हूं। तो ये बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप Counselling के बारे में रुचि रखना चाहते हैं, Counselling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं, तो इनकी हमारी बुक अवेलेबल है Counselling के लिए। MCC की बुक भी अवेलेबल है, MCC की Counselling के बारे में भी जानकारी दे रखी है, state quota के बारे में भी, और ayush और वेटनरी की भी बुक अवेलेबल है। तीन प्रकार की बुक है जिसमें पूरी जानकारी दी गई है। और इसमें all india quota, जो ऑल इंडिया की बुक है उसमें AIIMS, JIPMER, ESIC, इन सब के बारे में, सेंट्रल पूल कोटा के बारे में जानकारी दी गई है। Category wise cut off, round wise cut off, college wise cut off, 2024 के लिए आपको कैसे चॉइस फिल करनी है उसके बारे में बताया। 4 साल की प्रीवियस ईयर की कट ऑफ दी गई है। Fees की और सीट्स की और क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए इनके बारे में ये सारा समझाया गया है इसमें। इस प्रकार से चॉइस फिलिंग के किस प्रकार से आप कर सकते हैं, बॉन्ड कितना है और category wise, round wise cut off क्या है, registration प्रोसेस, Counselling प्रोसेस क्या है, इसको अलग से समझाया गया है। इसी प्रकार की स्टेट की बुक में भी बहुत कुछ समझाया गया है, state wise state wise fees structure दिया गया है, कट ऑफ दी गई है और उसकी कंडीशन दी गई है, क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायरमेंट है, स्टेट में आप कैसे चॉइस फिलिंग करेंगे, उसकी चॉइस लिस्ट क्या है, ये सारी जानकारी दी गई है स्टेट बुक में। इसी प्रकार से ayush और वेटनरी की बुक में भी सेम जानकारी अवेलेबल है, कट ऑफ वगैरह की, seat वगैरह की दोनों अलग अलग है। तो आप इसको हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जैसे ही आप मोर पर क्लिक करेंगे, जैसे ही आप मोर पर क्लिक करेंगे या मोबाइल में शो मोर पर क्लिक करेंगे तो इसमें आपको इस प्रकार का ऑप्शन मिलेगा। यानी कि आप इसमें जैसे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर क्लिक करेंगे तो इन बुक्स के लिंक दिए गए हैं। इस लिंक पर, जिस लिंक पर, जिस बुक को आप डाउनलोड करना चाहते हैं उस लिंक पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट है chopra education डॉट इन, उससे भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। उस वेबसाइट पर जिस भी बुक को डाउनलोड करना है उस पर क्लिक कर देंगे तो वो डाउनलोड हो जाएगी। इसका मैंने कुछ प्राइस रखा है, वो पे करेंगे तो ये आपके सिस्टम में डाउनलोड हो जाएगी। अब बात करते हैं हम कट ऑफ, तो मैंने आपको बताई थी लास्ट में कट ऑफ और बता दूंगा मैं दोबारा, लेकिन अभी कौन से Marks पर कितने Rank जाएगी ये मैंने आपको ये टेबल बना के समझाना है। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता देता हूं कि इस बार की जो Rank है वो काफी हाई जाएगी। अगर आप इस बात, मेरी बात से एग्री नहीं हैं तो आप ये मेरा वीडियो स्किप कर सकते हैं, बाद में दोबारा वीडियो देखने की आवश्यकता नहीं है। मेरे को ये भी नहीं है कि मैं व्यूज के लिए इस प्रकार की वीडियोज बनाता हूं, ये डाटा के लिए, डाटा निकालने के लिए मेरे को काफी समय लगता है। यही होता है कि स्टूडेंट की हेल्प हो सके इसमें। अब बात करते हैं देखो 720 वाले स्टूडेंट्स की, 720 स्टूडेंट्स, 720 स्टूडेंट्स, 720 स्टूडेंट। देखो 720 स्टूडेंट इस बार 6 स्टूडेंट हो सकते हैं, लेकिन ये डिपेंड करता है 720 स्टूडेंट एनटीए की आंसर की से। अगर एनटीए ने आंसर की में कुछ फेरबदल कर दिया तो फिर ये कम हो सकते हैं, ये जीरो भी हो सकता है। ये फुली डिपेंड करता है एनटीए की आंसर की के ऊपर। तो 710 की अगर हम बात करें, 710 पर 167 कैंडिडेट रह सकते हैं इस बार, ये Rank आ सकती है। ये Rank लास्ट Rank है, इससे पहले 710 वाले जैसे 166 Marks थे उसके भी 710 होंगे, 165 के भी 710 होंगे। तो इस प्रकार से ये लास्ट Rank है Marks के अकॉर्डिंग। 700 जिसके Marks होंगे 732 Rank आ सकती है ऑल इंडिया Rank इस बार।
690 की 1657 Rank आ सकती है। 680 की 2949 Rank आ सकती है। 670 की 4946 Rank आ सकती है। 660 की 7688 Rank आ सकती है। 650 की 11,159 Rank आ सकती है। 640 की 15,000, 630 की 20,000, 625 की 23,938 Rank आ सकती है। 620 की 27, 615 की 30,000, 610 की 34,000, 605 की 37,000, 600 की 41,559, सॉरी 99 Rank आ सकती है यहाँ पर। पिछले साल का आंकड़ा देखें तो यहाँ 30,000 की नियर बाई था, अब की बार 41,000 आ सकती है। 590 से अगर हम बात करें तो 590 में 49,705 Rank आ सकती है। 580 की 58, 570 की 67, 560 की 77, 555 की 82, 550 की 87, 540 की 97, 530 की 1000, one lakh nine hundred, five twenty की one lakh twenty one thousand और 510 की वन लाख थर्टी थ्री थाउजेंड और 500 की वन लाख फोर्टी सिक्स थाउजेंड। एक बार मैं आपको और बता दूं, एक बात ये बता देता हूं कि जो 22 में Rank थी, जो 22 में Rank थी, 21 में Rank थी, 20 में Rank थी, ये तकरीबन सेम थी। जब Rank का उछाल आया था वो तो 19 में भी काफी बड़ा उछाल था, तो 20 में और भी बड़ा उछाल था Rank का, और 20 से लेके 23 में काफी बड़ा उछाल था, और 24 में इस बार भी काफी बड़ा उछाल देखने के लिए आ सकता है। हो सकता है जो मैंने आपको ये Rank प्रेडिक्ट की है इससे ज्यादा Rank भी आए, ऐसा भी हो सकता है। ये हमने 500 तक की Rank देखी है, अब आगे और देख लेते हैं। 495 one lakh fifty three thousand, four ninety one lakh sixty thousand, four eighty five one lakh sixty seven thousand, four eighty one lakh seventy four thousand, four sixty two lakh three thousand और four forty two lakh thirty six thousand, four twenty two lakh seventy one thousand, four hundred three lakh nine thousand, three seventy marks वाले कैंडिडेट को थ्री लाख सेवेंटी फाइव Rank, और इसके बाद three fifty four lakh twenty four, three hundred five lakh sixty nine, two eighty six lakh thirty six, two fifty seven lakh fifty two, two hundred nine lakh eighty thousand five hundred sixty two, one fifty twelve lakh eighty one thousand.
818, 125 Marks 14 lakh 75,886, 113 Marks 15 lakh 79,217 और 110 Marks वाले कैंडिडेट्स के 16 लाख nine hundred sorry nine sixteen lakh nine thousand eight hundred twenty nine rank आ सकती है। ये expected Rank है, इससे कम Rank मिलने की पॉसिबिलिटी कम लग रही है मेरे को। तो ये Rank मैंने अपने अकॉर्डिंग निकाली है, ये सच भी हो सकती है, ये गलत भी हो सकती है, लेकिन मैं इतना जरूर बोलूंगा कि इस बार जो Rank आएगी कैंडिडेट की वो काफी ज्यादा आएगी। बाकी 14 जून को एनटीए का जब Result आएगा तो हमें यही अचंभा होगा कि ये Rank इतनी ज्यादा क्यों आ गई। इसके कारण यही है, आ, काफी सारे कैंडिडेट्स हैं इस बार क्वेश्चन पेपर हार्ड नहीं था, वो 2023 से इजी ही था, आप चाहे माने या ना माने। डिलीटेड पोर्शन के कारण स्टूडेंट्स को काफी फायदा भी हुआ है इसमें। कट ऑफ मैं एक बार आपको फिर से बता देता हूँ। कट ऑफ जो इसमें हो सकती है वो 620 हो सकती है मेरे अकॉर्डिंग। मैं ये मान रहा हूं कि कट ऑफ 620 से डाउन जाने की पॉसिबिलिटी नहीं है। मैं आपको डरा नहीं रहा, मेरा डराने का कोई मकसद नहीं है। मेरा मकसद यही है कि हर एक स्टूडेंट को seat मिल सके जो काफ़ी मेहनत करते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। मैं भी चाहता हूं ये कट ऑफ 600 के नियर बाई आ जाए, लेकिन ऐसा असंभव है क्योंकि सीटें इस हिसाब से बढ़ नहीं रही हैं। बढ़ रही हैं तो स्टेट वाइज बढ़ रही हैं, वो ऐसे स्टेट्स में भी सीटें बढ़ रही हैं जिनमें ऑलरेडी स्टूडेंट्स ज़्यादा हैं। ऑल इंडिया में जो सीटें आती हैं वो 15% में ही आती हैं, इसलिए स्टूडेंट कुछ स्टेट्स के होते हैं उनको फ़ायदा कम होता है, कुछ स्टेट्स के स्टूडेंट को फ़ायदा ज़्यादा होता है। तो मैं ये मान के चल रहा हूँ कि ऑल इंडिया की जो कट ऑफ है वो 620 से डाउन जाने की पॉसिबिलिटी मेरे को तो बिल्कुल नज़र आ नहीं रही है। हालांकि ऐसा होता है जो आपके फेवर की बात करता है उसको हम ज़्यादा लाइक करते हैं, ये वीडियो ज़्यादा डिसलाइक होगा मेरे को इस बात का पता है, लेकिन मेरे को इसकी चिंता नहीं है। मेरे को जहां लग रहा है वो मैं वीडियो बना रहा हूं। मेरे को ऐसा लग रहा है कि ये कट ऑफ इस बार 620 से भी ज़्यादा ही जाने की पॉसिबिलिटी है। ई डब्ल्यू एस की 670, एस सी की 490, एस टी की 455। अब Rank की बात करें कितनी Rank तक ये कट ऑफ जा सकती है, तो जब मैं 620 पर Rank देखें तो 27,000 मैंने आपको Rank प्रेडिक्ट की है कि भाई 620 पर 70,400 के नियर बाई Rank आएगी।
तो अगर देखा जाए तो इसमें जनरल और ई ओबीसी कैटेगरी के लिए जो लास्ट Rank जा सकती है वो 26,000 तक admission मिल सकता है इस बार स्टूडेंट को 26,000 तक इस बार admission मिल सकता है। मैं आपको 27 बता रहा हूँ, यहाँ 620 पर 27 आ रहा है, तो मतलब ये है कि 620 पर 26,000 के स्टूडेंट भी हैं इसमें, क्योंकि इन नंबर्स पर 26 के नंबर्स पर 800, 900, 1000 बच्चे भी आपको मिल जाएंगे, इतना वेरिएशन भी मिल जाएगा। इसलिए मैं आपको यहाँ 620 कट ऑफ बता रहा हूँ और 26,000 आपको ऑल इंडिया Rank बता रहा हूँ कि लास्ट admission 26,000 तक हो सकता है, stray vacancy round तक हो सकता है 26,000 Rank में। तो ये बाकी जो ईडब्ल्यूएस की, एससी की, एसटी की जो मैंने Marks बताए उसके अकॉर्डिंग आप Rank कैलकुलेट कर सकते हैं। ये मैंने अपने प्रीवियस एक्सपीरियंस से बताया है। अगर आपको वीडियो अच्छा नहीं लगता है कोई दिक्कत नहीं है, गलत कमेंट्स करने से आपके व्यवहार का ही पता लगता है कि आप किस सोसाइटी से आते हैं। जो बच्चे हैं मैं आपको फादर जैसा लगता हूं, जो मेरे बराबर के हैं मैं उनका बड़ा भाई जैसा हूं। अगर आप इस वीडियो को देख के आपकी मनपसंद कट ऑफ नहीं आ रही है और मनपसंद Rank नहीं जा रही तो कोई बात नहीं है, गलत कमेंट्स लिखने से कोई फायदा नहीं होता है, मेरे को इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आप गलत कमेंट्स भी लिखोगे तो मेरे को इसमें कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। अब मैं आपको ये बता दूं कि ये जो मैंने प्रेडिक्ट की है कट ऑफ और Rank, ये पहले भी बता चुका हूं कि एक्सपेक्टेड है, मेरे एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग है, इसको आप सच न माने। हो सकता है ऐसा मैंने स्टूडेंट से मिलके उनकी रिव्यू लेके बताया है। फिर भी अगर आपको ऐसा लगता है कि मैं ये इजी पेपर क्यों बता रहा हूं, तो मैं इसका एक सेपरेट वीडियो लेकर के आऊंगा, कितनी पेपर में क्वेश्चन इजी थे, कितने मॉडरेट थे और कितने हार्ड थे। ये हर साल की तरह इस बार भी एक वीडियो लेके आऊंगा। अभी मैं फिलहाल स्टूडेंट से रिव्यू ले रहा हूं उनके, उनका क्वेश्चन पेपर कैसा गया है, कौन सा पेपर उनको कौन सा क्वेश्चन हार्ड लगा है। जितने ज्यादा स्टूडेंट इसमें इंक्लूड होंगे उतनी ज्यादा ही हमें कट ऑफ का पता लग पाएगा। तो उसके बाद में मैं आपको उनका रिएक्शन भी बता दूंगा स्टूडेंट का। तो ये जानकारी थी, कट ऑफ मैंने बता दी है, एक्सपेक्टेड, expected Rank मैंने बता दी है। बाकी और जैसे भी मेरी नॉलेज से जो भी मैं आपको दे पाऊं वो देने की कोशिश करूंगा। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक मैं Harsahay chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।